Hi friends, आप लोगों को स्वागत है आपके YouTube channel Edu Humsafar, सफ़र सफलता की ओर। आज हम आप लोग के लिए बीपीएससी के थ्रू जो बिहार प्राथमिक शिक्षक की बहाली आई है उसके लिए Rukmini prakashan का वॉल्यूम वन टेस्ट सीरीज निकाला गया है, जिसमें कुल प्रश्नों की संख्या बीस है। इसमें टेस्ट सीरीज में कुल 25 सेट दिया गया है। 25 सेट में से हम आपको चार सेट का Discussion करा दिए हैं। अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो उसके लिए अलग से प्लेलिस्ट बना दिया, आप वहां से देख सकते हैं। आज हम टेस्ट नंबर पाँच का Discussion कराने वाले हैं। यह जो टेस्ट सीरीज है वह पूर्णतः जो नया बीपीएससी के थ्रू जो सिलेबस जारी किया गया उसको देखते हुए तैयार किया गया। तो वीडियो अंत तक देखिएगा ताकि इसमें जो भी क्वेश्चन दिया गया है अगर आपके एग्जाम में पूछ दे तो आप बना पाएँ। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, बगल में Bell आइकन है जिसको जरूर दबा लीजिएगा। उससे क्या होगा कि जब भी हम वीडियो डालेंगे तो आपको Notification प्राप्त होगा। और वीडियो Like कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आइए देखते हैं आज सेट नंबर पाँच का Discussion. सेट नंबर पाँच में जो शुरू में क्वेश्चन है वो मैथ रीजनिंग का क्वेश्चन है, जिसको हम स्किप करेंगे। यहाँ जीके जीएस का क्वेश्चन जो है वो इकतालीस नंबर से है, तो हम इकतालीस नंबर से आज शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ध्वनि तरंगों के परावर्तन द्वारा उत्पन्न ध्वनि को पुनरावृत्ति क्या कहलाती है? तो यह कहलाती है प्रतिध्वनि। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। ये प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता और परावर्तक के बीच में कितनी दूरी होनी चाहिए? तो न्यूनतम सत्रह मीटर की दूरी होनी चाहिए, तभी ये सुनाई देगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा हार्मोन मानव रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करता है? बताना होगा कौन सा हार्मोन जो है शर्करा को मानव रक्त में नियंत्रित करता है। तो यह नियंत्रित करता है इंसुलिन। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। ये इंसुलिन क्या है? तो इंसुलिन जो है वो प्रोटीन से निर्मित एक हार्मोन होता है। इंसुलिन हार्मोन ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करके बढ़ा देता है। ब्लड का शुगर जो बढ़ जाता है वो इंसुलिन के कारण ही बढ़ता है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हेलिटोसिस का आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? ये जाना जाता है सांस की दुर्गंध। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ देगा, मुंह का दुर्गंध जो आना ये क्या कहलाता है? ये भी कहलाता है हेलोटोसिस ही कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, एक मृत मानव शरीर के विच्छेदन और अध्ययन के लिए चिकित्सीय कानून नाम दिया गया है। तो यह चिकित्सीय कानून में क्या नाम दिया गया है? तो इसका नामकरण जो दिया गया है वो ऑटोप्सी दिया गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संवेग ज्ञात करने का सूत्र क्या है? आपको बताना है संवेग का जो सूत्र क्या होगा। तो संवेग का सूत्र जो होता है द्रव्यमान गुने वेग होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से घोल इन सभी में सबसे अम्लीय है? इसमें बताना है इन सब में सबसे अम्लीय कौन सा घोल है। तो सबसे अम्लीय जानने से पहले हम लोग जान लेते हैं कि अम्लीय या क्षारीय निकालने के लिए वो किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है। तो ये पीएच मान जो होता है, पीएच मान के आधार पर हम लोग ज्ञात करते हैं कि कौन अम्लीय होगा कौन क्षारीय होगा। तो पीएच मान जो होता है वो जीरो से चौदह तक होता है।
जीरो से चौदह, जीरो की तरफ जितना रहते हैं जीरो वाला घोल सबसे अधिक अम्लीय होता है। वही जीरो से जैसे जैसे आगे हम लोग बढ़ते हैं वैसे वैसे घोल की अम्लीयता बढ़ती जाती है। लेकिन जब सात पे हम लोग पहुंचते हैं तो सात पे अम्लीयता और क्षारीय दोनों न्यूट्रल हो जाता है, तो इस वजह से सात को हम लोग न्यूट्रल कहते हैं। और सात के बाद जितना चौदह तक बढ़ते जाते हैं तो उसकी क्षारीय बढ़ती जाती है। तो इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा वो ए नंबर हो जाएगा। पीएच मान जीरो वाला घोल जो है सबसे अम्लीय हो जाएगा। इसका आंसर जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन बिजली के कुचालक हैं? इसमें बताना है कि बिजली के कुचालक इसमें से कौन दिया गया है। पहला दिया गया माइका और क्वार्ट्ज, जो कि ये बिजली का कुचालक है। अगला है धातु और रबड़, ये धातु तो है चालक है और रबड़ जो है कुचालक है, तो इसमें कुचालक नहीं है दोनों। अगला है धातु और माइका, माइका जो है कुचालक है और ये सुचालक है, तो ये फिर गलत हो जाएगा। तो इसमें केवल एक जो है वो बिजली के कुचालक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बादलों का रंग सफ़ेद डैश के कारण दिखता है। आपको बताना है बादलों का रंग जो है सफ़ेद किसके कारण दिखता है। यह जो दिखाई देता है वो दिया प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे, यहाँ बादलों का रंग सफ़ेद दिया गया और यही क्वेश्चन पूछ दे कि आकाश का रंग नीला जो होता है प्रकाश के किसके कारण दिखाई देता है, तो वो भी प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही दिखाई देता है। फिर यही क्वेश्चन पूछ दे कि सबसे प्रकीर्णन किस रंग का सबसे ज़्यादा होता है, तो बैगनी रंग का प्रकीर्णन जो होता है प्रकाश का सबसे अधिक होता है, जबकि लाल रंग का प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। याद रखिएगा क्वेश्चन पूछ देता है कि प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा किसका होता है, तो सबसे ज़्यादा जो होता है बैगनी रंग का होता है, सबसे कम किसका होता है तो वो लाल रंग का होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से जानवर पराध्वनि उत्पन्न कर सकता है। आपको बताना है कि कौन जानवर है जो पराध्वनि उत्पन्न कर सकता है, इसमें से जो दिया गया है तो देख लेते हैं इसमें कौन सा है। तो पहला दिया गया पतंगा, पतंगा जो है नहीं कर सकता है। हाथी, हाथी भी नहीं कर सकती है। अगला है शार्क, शार्क भी नहीं कर सकती है। अगला है पारपोइसेस, ये पारपोइसेस जो है ये पराध्वनि उत्पन्न कर सकता है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। ये पारपोइसो कैसा जानवर है, तो पारपोइसो जो है समुद्री जल में रहने वाला एक स्तनधारी जीव है जो डॉल्फिन के समान ही दिखता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण होता है। आपको बताना है प्रकाश संश्लेषण कब होता है, तो यह होता है दिन में अथवा रात्रि में। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रोग उत्पन्न करने वाला सबसे छोटा कारक बना है। आपको बताना है सबसे छोटा कारक इसमें से कौन सा बना है, यह बना है सिर्फ प्रोटीन बना है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। प्रोटीन की कमी से क्या हो जाता है, तो प्रोटीन की कमी से इम्यूनिटी सिस्टम जो है कमज़ोर हो जाता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, सभी जीव जंतु का लगभग अंठानवे परसेंट द्रव्यमान में होता है। बताना है कि सभी जीव जंतु जो होते हैं अंठानवे परसेंट द्रव्यमान में कितने होते हैं। तो इसमें छह तत्व होते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। ये छह तत्व कौन कौन से होते हैं? तो ऑक्सीजन होते हैं, कार्बन होते हैं, हाइड्रोजन होते हैं, नाइट्रोजन होते हैं, कैल्शियम और फास्फोरस होते हैं। यही क्वेश्चन पूछ दे कि मानव शरीर में लगभग कितने प्रतिशत जल होता है, तो मानव शरीर में लगभग साठ से पैंसठ प्रतिशत जल होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गैग और फ्लक्स मिलकर बनता है, तो ये गैग और फ्लक्स मिलकर स्लैग बनता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कुछ जंतुओं को रुधिर नीला होता है क्योंकि उसमें होता है। बताना है कि कुछ रुधिर नीला होने का कारण कुछ जंतुओं का क्या कारण है। ये कारण है हीमोसाइनिन। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। हीमोसाइनिन पाए जाने के कारण उसका रंग जो होता है नीला हो जाता है। यही होमोग्लोबिन पाए जाने के कारण कैसा होता है, तो होमोग्लोबिन के कारण लाल रंग का होता है। अगला क्वेश्चन है, मानचित्र पर दूरियों को मापने के लिए निम्न से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो ये प्रयोग किया जाता है ऑप्सीसोमीटर। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तारों में ऊर्जा उत्सर्जन का मुख्य कारक है। बताना है कि तारों में जो ऊर्जा उत्सर्जन होता है उसका मुख्य कारण क्या है? तो उसका मुख्य कारण है हल्के नाभिकीय का संलयन। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, खाने योग्य भाग के संबंध में निम्न से कौन से ठीक प्रकार से मेल नहीं खाता है? इसमें बताना है कौन जो है जो ठीक प्रकार से मेल नहीं खाता है। तो पहला दिया गया लीची। लीची जो होता है अंतः फल भित्ति, जो कि गलत दिया गया है। ये फल भित्ति नहीं होगा, यह एरिल भाग खाते हैं हम लोग। अगला दिया गया खजूर। खजूर का जो हम लोग भात खाते हैं वो फल भित्ति खाते हैं, जो कि सही दिया गया है। अगला है नारियल। नारियल जो है भ्रूण पोष खाते हैं, ये भी सही दिया गया है। अगला है खजूर। खजूर का फल भित्ति तथा बीजांडसन खाते हैं, तो इसका ये भी सही है। तो इसमें जो बताना था गलत कौन सा है, तो इसका जो गलत है ए नंबर, इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, न्यूटन के अनुसार प्रकाश का वेग कैसा होता है? तो न्यूटन के अनुसार प्रकाश का वेग जो है वायु की अपेक्षा जल में अधिक होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बर्फ है, बताना है कि बर्फ इनमें से क्या है? तो बर्फ जो है वह पारदर्शक है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि जल जब बर्फ में परिवर्तन होता है तो उसका घनत्व क्या होता है? तो उसका घनत्व जो होता है घट जाता है, और आयतन क्या होता है? तो आयतन बढ़ जाता है। एक बार और रिपीट कर देते हैं, जब जल बर्फ में परिवर्तित होता है तो उसका घनत्व घटता है और आयतन जो होता है बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन है, बढ़ी हुई हृदय दर को क्या कहते हैं? तो हृदय दर को कहा जाता है टेकीकॉन्ड्रिया। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समांगीकरण क्या होता है? बताना है कि समांगीकरण इनमें से क्या है। तो समांगीकरण इनमें से जो हो जाएगा वो दूध में उपस्थित वसा को छोटे छोटे कणों में बांटना है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेगिस्तानी पौधे के बाह्य त्वचा और मोम जैसे पदार्थ की परत पाई जाती है, यह पदार्थ है, यह पदार्थ जो है क्यूटीन होगा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अवतल लेंस में बना प्रतिबिंब हमेशा कैसा होता है? तो अवतल लेंस में जो प्रतिबिंब बनता है वो हमेशा होता है, पहला दिया गया एफ और ध्रुव के मध्य होता है जो कि सही है। अगला दिया गया छोटा होता है, ये भी सही है। अगला दिया आभासी होता है, ये भी सही है। अगला है सीधा होता है, ये भी सही है। तो इसका जो दिया गया है चारों जो है सही दिया गया है, सभी सत्य हो जाएगा। इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, परख नली में पानी शीघ्रता से गर्म होता है, यदि परख नली को गर्म किया जाए तो क्या होगा? तो परख नली को जब गर्म करेंगे तो तली से गर्म होगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ देता है कि द्रव और गैस जो है किस विधि द्वारा गर्म होता है, तो द्रव और गैस जो है ये संवहन विधि के द्वारा होता है। याद रखिएगा क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि द्रव और गैस जो है वो किस विधि के द्वारा गर्म होता है, तो यह संवहन जो विधि है उसके द्वारा ये द्रव और गैस गर्म होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक उड़ता हवाई जहाज दिखाई देता है, ये एक उड़ता हवाई जहाज जो है यह दिखाई देता है वास्तविक स्थिति से ऊंचा, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रक्ताल्पता है एक, तो रक्ताल्पता जो है ये अल्पपात रोग है, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संसार का सबसे लंबा जीवित वृक्ष कौन सा है? बताना है कि सबसे लंबा वृक्ष जो संसार का सबसे लंबा है वो कौन सा है? यह हो जाएगा यूकेलिप्टस। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। ये यूकेलिप्टस जो है ये मुख्य रूप से ऑस्ट्रेलिया के क्षेत्र में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से सत्य कथन है, इसमें बताना है कि सत्य कथन कौन सा है। तो देख लेते हैं इसमें सत्य कथन कौन सा है। तो पहला दिया गया आयोडीन ठोस है, जो कि ये सही दिया गया है। अगला है क्लोरीन जल में अविलेय है, जो कि गलत दिया गया है। अगला आयोडीन ब्रोमीन से अधिक क्रियाशील होता है, जो कि ये भी गलत दिया गया है। अगला दिया गया ब्रोमीन क्लोरीन से अधिक क्रियाशील होता है, ये भी गलत दिया गया। तो इसमें जो सही आंसर जो हो जाएगा वो ए नंबर हो जाएगा, इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फंक ने किसका आविष्कार किया था? बताना है कि फंक जो थे वो किसका आविष्कार किए थे। ये आविष्कार किए थे विटामिन का, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ब्लैक होल के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। बताना है आपको ब्लैक होल की जो सिद्धांत है इसका प्रतिपादन किसने किया था? तो इसका प्रतिपादन जो किए थे एस चंद्रशेखर ने किए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यहाँ सी वी रमन दिया गया, सी वी रमन जो थे ये रमन प्रभाव का सिद्धांत दिए थे। याद रखिएगा यहाँ जो ब्लैक होल की प्रतिपादन किसने दिया था? तो एस चंद्रशेखर ने दिए थे। ये सी वी रमन जो थे, ये सी वी रमन जो थे रमन प्रभाव दिए थे। तो इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, खाना को काटने और फाड़ने समय हम किस दांत का उपयोग करते हैं? तो हम प्रयोग करते हैं कृंतक और रंदनक का प्रयोग करते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? इसमें बताना है कौन सा कथन जो दिया गया है वो गलत दिया गया है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा गलत दिया गया है। तो पहला दिया गया सभी खनिज अयस्क नहीं होते हैं, जो कि सही दिया गया है। अगला दिया गया सभी अयस्क खनिज नहीं होते हैं, ये भी सही है। अगला दिया गया सभी अयस्क खनिज होते हैं, जो कि गलत दिया गया, ये गलत है। अगला है खनिज से धातुओं को आर्थिक रूप से निष्कृतित किया जा सकता है, जो कि ये भी सही है। तो इसमें गलत चूज करना था, तो इसका गलत जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सी दवा गिद्धों की समिष्ट में ह्रास के लिए उत्तरदायी है? तो यह ह्रास के लिए उत्तरदायी है डाइक्लोरोफेनॉक सोडियम। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यही अगला ऑप्शन में दिया गया है स्प्रीन। स्प्रीन क्या होता है? तो स्प्रीन जो होता है दर्द निवारक दवा या बुखार के लिए दिया जाने वाला एक दवा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से वायु का कौन सा घटक जलने में सहायक होता है? इसमें बताना है कि जलने में सहायक कौन सा इसमें मुख्य घटक होता है। तो सबसे मुख्य घटक जो होता है ऑक्सीजन होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन यहाँ पूछा है जलने में सहायक, यही पूछ दे कि बुझाने में सहायक कौन सा होगा, तो बुझाने में सहायक जो होता है कार्बन डाइऑक्साइड होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुस्ती क्या है? आपको बताना है कि सुस्ती जो होता है वो क्या होता है। तो यह जो होता है भोजन की कमी के कारण मौत होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 1912 ईस्वी में बिहार में भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ था? आपको बताना है कि 1912 में जो बिहार के भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था वो कहाँ हुआ था। यह अधिवेशन जो हुआ था वो पटना में हुआ था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यही पटना में जब हुआ था तो उसके अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो अधिवेशन के अध्यक्ष जो थे राव बहादुर रघुनाथ माघोलकर ने थे। यही ऑप्शन दिया गया गया। गया में कब अधिवेशन हुआ था? तो गया में दो उन्नीस सौ बाईस में हुआ था। इसकी अध्यक्षता कौन किए थे? तो इसकी अध्यक्षता सी आर दास ने किए थे। फिर यहाँ दिया गया भारतीय राष्ट्र कांग्रेस। भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का प्रथम सम्मेलन कब हुआ था? ये सम्मेलन 28 दिसंबर 1885 को हुआ था। ये कहाँ हुआ था? बम्बई के गोकुलादास तेजपाल संस्कृत कॉलेज के व्योमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में किया गया था। तो इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन थे? आपको बताना है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जब हुआ था उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो उस समय भारत के गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कैनिंग। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यही लॉर्ड कैनिंग जो थे ये भारत के अंतिम गवर्नर जनरल भी थे। और वही पूछ दे कि भारत के प्रथम वायसराय कौन थे, तो वो भी लॉर्ड कैनिंग ही थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गांधी जी ने चंपारण सत्याग्रह किस वर्ष में किया था? बताना आपको गांधी जी ने चंपारण सत्याग्रह जो था वो कब किए थे? तो ये 1917 में बिहार में किए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, अय्यर बांध डैश किस नदी पर बनाया गया? बताना है कि अय्यर बांध जो है वो किस नदी पर बनाया गया? तो इसका निर्माण जो है दामोदर नदी पर किया गया। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि भारत की प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना किस नदी पर था? तो ये दामोदर नदी घाटी परियोजना जो था यही पहली था। ये कब किया गया था? तो उन्नीस सौ अड़तालीस में किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मगध की राजधानी कौन सी थी? बताना है कि मगध की राजधानी इनमें से क्या थी? तो मगध की राजधानी इसमें दिया गया जो गृहव्रज राजगृह था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत और नेपाल का संयुक्त नदी घाटी उद्यम है, तो ये उद्यम जो है कोसी नदी में। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि बिहार की शोक नदी किसे कहा जाता है? तो बिहार की शोक नदी कोसी नदी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? बताना है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था। इसका गठन जो किया गया था उन्नीस सौ बावन में किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। छः अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था। अब भारत में योजना आयोग पूछ दे कि योजना आयोग का कब गठन किया गया था, तो ये किया गया था ये 1950 में, 15 मार्च 1950 को पहली बार योजना आयोग का गठन किया गया था। और यही फिर क्वेश्चन पूछ दे कि पहली बार पंचवर्षीय योजना कब आया था, तो 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को आया था। यहाँ दिया गया उन्नीस सौ इक्यावन, तो 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को पंच पंचवर्षीय योजना आया था। फिर क्वेश्चन पूछ दे कि भारत में कुल कितनी पंचवर्षीय योजना चली, तो भारत में कुल 12 पंचवर्षीय योजना चली। अब पंचवर्षीय योजना के स्थान पे 1 अप्रैल 2015 को योजना आयोग के स्थान पर अब क्या आ गया, तो नीति आयोग का गठन किया गया। तो याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है किसके स्थान पर नीति आयोग का गठन किया गया, यह योजना आयोग के स्थान पर किया गया। योजना आयोग का कब स्थापना किया गया था, ये 1950 में किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रायद्वीपीय भारत के शिखरी के समूह का चयन उनकी ऊंचाई के अवरोही क्रम अनुसार कीजिए। इसमें अवरोही क्रम अनुसार में बताना है, तो देख लेते हैं। सबसे पहले दोडा बेटा दिया गया। दोडा बेटा जो है इसकी ऊंचाई जो है दो हज़ार छः सौ सैंतीस मीटर है। फिर आगे दिया गया गुरु शिखर। गुरु शिखर जो है इसकी ऊंचाई जो है एक हज़ार सात सौ बाईस मीटर है। फिर अगला दिया गया महेंद्रगिरी। महेंद्रगिरी की जो ऊंचाई छोटी है वो सब ऊंचाई जो है पंद्रह सौ एक है। फिर यहाँ दिया गया है अनाई मुडी। अनाई मुडी की जो ऊंचाई है दो हज़ार छः सौ पंचानवे है। तो इसका जो सही क्रम हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा। सबसे पहले अनाई मुडी होगा जिसकी ऊंचाई दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर है। उसके बाद दोदा बेटा हो जाएगा दो हज़ार छः सौ सैंतीस मीटर है। फिर गुरु शिखर जो एक हज़ार सात सौ बाईस मीटर है। फिर उसके बाद महेंद्रगिरी जो कि ये पंद्रह सौ एक मीटर है। यही एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची जो चोटी है अनाई मुडी ही हो जाएगा। यही क्वेश्चन एक और पूछ सकता है कि नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सा है, तो ये दोदा बेटा हो जाएगा।
फिर एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि गुरु शिखर जो है किस पर्वत की सर्वोच्च चोटी है? तो यह अरावली पर्वत का गुरु शिखर सर्वोच्च चोटी है। यही क्वेश्चन फिर एक पूछ दे कि पूर्वी घाट का पर्वत चोटी कौन सा है? तो पूर्वी घाट का पर्वत चोटी जो है महेंद्रगिरी है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से कलानुक्रम पहला है? इसमें बताना है कलानुक्रम अनुसार पहला इसमें से कौन सा है। तो इसमें पहला जो है ब्रह्म समाज जो है पहले हुआ था। इसको देख लेते हैं, ब्रह्म समाज की स्थापना कब किया गया था? तो 1828 में किया गया था राजा राम मोहन राय के द्वारा। अगला है आर्य समाज। आर्य समाज की स्थापना कब किया गया था? तो 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। और यहाँ दिया गया सत्य शोधक समाज। सत्य शोधक समाज जो था 1873 में किया गया था। अगला है प्रार्थना समाज। प्रार्थना समाज जो है इसकी स्थापना 1867 में किया गया था। तो इसमें जो सबसे पहले होगा वो 1828 में हुआ था, जो कि ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय द्वारा किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस मुगल शासक ने सबसे लंबे समय तक भारत पर शासन किया है? तो शासन करने का क्रम जो है देख लेते हैं, सबसे लंबा किनका है? तो शाहजहां का कार्यकाल जो था, ये शाहजहां जो थे यह 1628 से अंठावन मतलब 30 साल तक ये शासन किए थे। उसके बाद यहाँ जहांगीर दिया गया 1605 से 27 तक, तो ये 22 साल तक शासन किए। यहाँ अकबर है, अकबर जो थे ये 1556 से 1605 तक, तो ये उनचास साल तक शासन किए। यहाँ हुमायूं, हुमायूं जो थे इन्होंने 1530 से 40 एक बार किए, फिर बीच में उनका शासन खत्म हो गया था, वो फिर उसके बाद 1555 से छप्पन किए हैं, तो ये लगभग 10 साल तक शासन किए हैं। तो इनका जो इनमें बताना है कि सबसे लंबा किनका रहा है, तो सबसे लंबा जो रहा है वो अकबर का रहा है। इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसने पूरा योजना का सुझाव दिया था? तो पूरा योजना का सुझाव जो दिए थे एपीजे अब्दुल कलाम ने दिए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यह पूरा का फुल नेम क्या होता है? तो पूरा का फुल नेम होता है provisional of urban amenities in rural area. अगला क्वेश्चन देखते हैं, लंबाई की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सी नदी सबसे लंबी नदी है? इसमें बताना है कि सबसे लंबी नदी लंबाई के हिसाब से कौन सी है। तो देख लेते हैं, सबसे लंबी नदी जो है गोदावरी नदी है। इसकी लंबाई कितना है? तो ये चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है, जो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसे एशिया का मरीज के नाम से जाना जाता है? बताना है आपको एशिया का मरीज किसे कहा जाता है। यह जो कहा जाता है चीन को कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है, तो तुर्की को यूरोप का मरीज कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वतंत्रता से पूर्व कौन से भारतीय क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता था? तो काला पानी के नाम से जो क्षेत्र जाना जाता था वह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। इसी अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर एक जेल है जिसको सेलुलर जेल के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम पंचवर्षीय योजना का प्राथमिकता क्या थी? तो इसकी प्राथमिकता जो थी कृषि का विकास था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस भारतीय राज्य का क्षेत्रफल न्यूनतम है? इसमें बताना है कि सबसे न्यूनतम क्षेत्रफल किसका है। तो सबसे क्षेत्रफल न्यूनतम जो है उत्तर प्रदेश का है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस भारतीय राज्य की सीमाएं चीन, नेपाल और भूटान से जुड़ी हुई? बताना है कि किस किसका सीमा चीन, नेपाल और भूटान से इसमें जुड़ा हुआ है। तो देख लेते हैं इसमें किसका जुड़ा हुआ है। तो मिजोरम, मिजोरम जो है चीन से इसका सीमा नहीं जुड़ता है, ये म्यांमार से जुड़ता है। इधर दिया गया सिक्किम, सिक्किम जो है चीन और नेपाल भूटान तीनों ओर से घिरा हुआ है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चाबहार बंदरगाह किस देश में स्थित है? चाबहार बंदरगाह जो है वो ईरान में है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। यहाँ पाकिस्तान दिया गया, पाकिस्तान में कौन सा बंदरगाह एक है? ग्वादर बंदरगाह जो है वो पाकिस्तान में स्थित है। यही क्वेश्चन पूछ दे कि हम्बनटोटा बंदरगाह कहाँ है, तो हम्बनटोटा बंदरगाह जो है वो श्रीलंका में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य को पोलो खेलने का उद्गम स्थान माना जाता है? यह माना जाता है मणिपुर को। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डैश को स्वतंत्रता आंदोलन को ग्रैंड ओल्ड लेडी कहा जाता है। बताना है कि इसमें किन्हें ग्रैंड ओल्ड लेडी के नाम से जाना जाता है। तो यह जो जाना जाता है अरुणा आसफ अली को जाना जाता है। इस इन, आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस लोक नृत्य का संबंध असम राज्य से नहीं है? इसमें बताना है असम राज्य से इनमें किसका संबंध नहीं है। तो देख लेते हैं इसमें किसका संबंध नहीं है। तो पहला दिया गया है कि नट पूजा, नट पूजा जो है ये असम राज्य से है। अगला है चोंगली, चोंगली जो है ये भी असम राज्य से है। बिहू, बिहू भी असम राज्य से है। काठी, काठी जो है असम राज्य से नहीं है, जबकि ये मध्य प्रदेश से है। तो इसमें बताना है कौन सा नहीं है, तो इसका आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, क्योंकि काठी जो है असम से ना होकर ये मध्य प्रदेश से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट नाम किसके नाम पर रखा गया था? बताना है कि माउंट एवरेस्ट जो हिमालय का नाम रखा गया वो किसके नाम पर रखा गया? यह जो रखा गया था भारत के एक महासर्वेक्षण के नाम पर रखा गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जनमत है, बताना है कि जनमत इनमें से क्या होता है। तो जनमत जो होता है संपूर्ण समाज के कल्याण के लिए उचित तर्क पर आधारित राय होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र को सशक्त बनाने की क्या चुनौती नहीं है? इसमें बताना है कि लोकतंत्र को सशक्त बनाने की क्या चुनौती इनमें से नहीं है। इसमें से देख लेते हैं क्या नहीं है। तो पहला दिया गया जनप्रतिनिधियों का जनता के प्रति संवेदनशील व्यवहार, ये होगा। सत्ता पर ध्वनि और प्रभुत्व वाले व्यक्तियों को प्रभाव को कम करना, ये भी होगा। अगला है लोकतंत्रात्मक शासन की संस्थाओं को कार्य प्रणाली की सुधार, ये भी होगा। अगला है जाति प्रथा का उन्मूलन, ये जो है नहीं होगा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, क्योंकि इसमें नहीं चुनाव करना था तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भूमंडलीयकरण का अर्थ है, बताना है कि भूमंडलीयकरण का अर्थ इनमें से क्या है। तो इसका अर्थ जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। व्यापार, पूंजी, वित्त, तकनीकी हस्तांतरण, सूचना प्रवाह द्वारा राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था के विश्व अर्थव्यवस्था के साथ समन्वय करना है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन है, उदारीकरण का अर्थ क्या होता है? तो उदारीकरण का अर्थ जो होता है या इसका आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। निजी स्वतंत्रता, बाजार की शक्तियों की स्वतंत्रता और अनियंत्रण की नीति को अनुसरण करना हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निजीकरण उस प्रक्रिया को कहते हैं जिसमें, तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है, इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। निजी क्षेत्र का विकास प्रक्रिया में अधिक महत्व दिया जाता है और उन्हें मजबूत बनाया जाता है। सार्वजनिक क्षेत्र में परिस्थितियों को बेचा जाता है तथा निजी क्षेत्र के हाथ में प्रबंधक हस्ताक्षर किया जाता है। इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्लासिकल रोजगार सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये प्रतिपादन जो किए थे वो एडम स्मिथ और रिकार्डो ने किए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यहाँ क्वेश्चन दिया गया है एडम स्मिथ। एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। इनकी एक पुस्तक है वेल्थ ऑफ नेशन, जो कि इसकी रचना कब किए थे? तो 1776 में इन्होंने इसकी रचना किए थे वेल्थ ऑफ नेशन से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मजदूरी की कटौती द्वारा रोजगार में वृद्धि की जा सकती है, यह कथन किसका है? यह कथन जो है पीगू का है। इसका आंसर जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ऐसे श्रमिक जिसके पास कृषि योग्य भूमि नहीं होता उन्हें कहते हैं, तो उन्हें कहा जाता है भूमिहीन श्रमिक। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार के किस जिले की जनसंख्या सबसे अधिक है? बताना है कि सबसे जनसंख्या वाला जिला बिहार में कौन सा है? तो ये हो जाएगा पटना। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कृषि श्रमिक से हमारा अभिप्राय है, इसमें बताना है कि कृषि श्रमिक से हमारा अभिप्राय क्या होगा। तो कृषि श्रमिक से जो अभिप्राय होगा वो देख लेते हैं। पहला दिया है कृषि में कार्यरत श्रमिक, जो कि होगा। अगला है कृषि संबंध अन्य धंधों के श्रमिक, ये भी होगा। तो ए और बी दोनों हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, बाजार के नियम का प्रतिपादन किया गया। तो बाजार के नियम का प्रतिपादन जो है ये किया गया था जे बी से द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिहार में कृषि श्रमिकों की संख्या में वृद्धि का कारण क्या है? ये वृद्धि का कारण जो है पहला दिया गया कृषि का पिछड़ापन, ये भी सही है। अगला है सहायक उद्योग धंधों का अभाव, ये भी सही है। तो इसका ए और बी दोनों, इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस योजना में कृषि तथा संबंधित क्षेत्रों की औसत विकास दर सर्वाधिक रही है? तो यह जो सर्वाधिक रही है वो आठवीं योजना में रही है। उन्नीस सौ बानवे से संतानवे जो आठवीं पंचवर्षीय योजना चला था उसी में सर्वाधिक रहा था। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत में देश के प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा किस वर्ष किया गया था? ये प्रथम जो औद्योगिक नीति घोषणा किया गया था ये 1948 में किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि द्वितीय औद्योगिक नीति कब किया गया था? तो द्वितीय औद्योगिक नीति 1956 में किया गया था। यहाँ 1956 दिया गया जब द्वितीय किया गया था और 1948 में पहली किया गया था। अगला क्वेश्चन है, विश्व वैदिक संपदा संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय जो है वो जिनेवा में है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि विश्व बौद्धिक संपदा संगठन जो है इसकी स्थापना कब किया गया था? तो स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में किया गया था। फिर क्वेश्चन पूछ दे कि वर्तमान में विश्व बौद्धिक संपदा संगठन में कुल कितने देश हैं? तो इसमें कुल अभी एक सौ इक्यानवे देश शामिल हैं। अगला क्वेश्चन है, ब्लू माउंटेन पर्वत शिखर भारत के किस राज्य में स्थित है? बताना है कि ब्लू माउंटेन पर्वत जो है भारत में कहाँ स्थित है? यह जो स्थित है मिजोरम में है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। यह ब्लू माउंटेन पर्वत शिखर जो है ये पूर्वोत्तर भारत की लुसाई पर्वतमाला में स्थित फोंगपुई को ही ब्लू माउंटेन या नीला पर्वत कहा जाता है। याद रखिएगा, नीला पर्वत को और किस नाम से जानते हैं? तो फोंगपुई। यह कहाँ पड़ता है? तो पूर्वोत्तर भारत के यह मिजोरम में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, Indian vaccine growth story from cowpox to vaccine Maitri किसने लिखा है? यह लिखे हैं सज्जन सिंह ने। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 20 मई 2023 को केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीवीसी की शपथ किसने ली है? यह शपथ जो लिए हैं ये प्रवीण कुमार श्रीवास्तव लिए हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मई 2023 में महाराष्ट्र में स्माइल एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं? या स्माइल एम्बेसडर जो बनाए गए हैं वो हैं सचिन तेंदुलकर। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मई 2023 में भारतीय मूल के समीर पांडे किस देश के सिटी ऑफ परमट्टा काउंसिल के लॉर्ड मेयर चुने गए हैं? यह लॉर्ड मेयर जो चुने गए हैं ये चुने गए ऑस्ट्रेलिया में। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई ने आईपीएल 2023 में प्ले ऑफ मैचों के मुकाबले में फेंके जाने वाले प्रत्येक डॉट बॉल पर कितने पौधे लगाने की घोषणा की है? यह जो घोषणा की है 500। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, G twenty tourism working group की बैठक भारत की अध्यक्षता में कहाँ आयोजित की गई थी? यह आयोजन जो किया गया श्रीनगर में किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नेपाल की राजधानी काठमांडू में आयोजित N S C C A B महिला वॉलीबॉल चैलेंज कप का खिताब किसने जीता है? तो इस खिताब जीते हैं भारत ने। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, बगल में Bell आइकन है जिसको जरूर दबा लीजिएगा ताकि उससे जब भी हम वीडियो डालें तो आपको Notification प्राप्त होगा। वीडियो को Like कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।